और जो जेपीएससी या यूपीएससी का जो एग्ज़ाम होता है ना, उसमें आपको पूछा जाएगा आपका विश्व का इतिहास से भी वहाँ क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। तो इसीलिए अभी विश्व का इतिहास में हम लोग नहीं जा रहे हैं। और जो झारखंड का इतिहास जो आप लोग देख रहे हो, ये आपका जेएसएससी में पूछा जाता है, तो वहाँ हम लोग चलेंगे, ठीक है। तो ये आप लोग के डिमांड पे निर्भर है कि सर झारखंड पहले पढ़ाइए या विश्व पढ़ाइए या भारत पढ़ाइए। तो अभी हम लोग चलेंगे भारत सबसे पहले, क्योंकि यहाँ से नॉलेज भी आपका बनता है बेसिक, ठीक है, इसीलिए बैठो। भारतीय इतिहास को हम तीन भागों में बांटे थे, एक प्राचीन इतिहास, प्राचीन कालीन, दूसरा क्या था मध्यकालीन, और एक था आपका आधुनिक इतिहास, ठीक है। प्राचीन काल को इंग्लिश में कहा जाता है एंशिएंट हिस्ट्री, मिडिवल हिस्ट्री, मध्यकालीन इतिहास, और ये आपका मॉडर्न हिस्ट्री हो जाएगा, ठीक है, आधुनिक जो आपका इतिहास देख रहे हो। इसको हम विभाजित कर दिए थे 1206 से जो पहले की जो घटना आप देख रहे हो उसको हम लोग यहाँ से पढ़ेंगे प्राचीन काल के इतिहास में, ठीक है, जहां जैसे इसको विभाजित किया जाता है, समझ में आ रहा है। तो देखिए उसके बाद मध्यकालीन इतिहास को हम लोग 1206 से हम लोग लेके चलेंगे अठारह के बीच की जो भी घटना होगी ये हम लोग पढ़ेंगे कहाँ, इससे पहले अठारह से पहले तक की, और अठारह के बाद जो भी घटना हो रहा है इसको हम लोग आधुनिक इतिहास में हम लोग पढ़ेंगे। तो सबसे पहले आप लोग को बताए थे कि इतिहास कहते किसको हैं। इतिहास, इतिहास सबसे पहले हम लोग को समझना है कि इतिहास कहते किसको हैं। कल आप लोग को पिछला क्लास में बताए थे, तो कौन बताएगा आज? सुमित, इतिहास किसको कहते हैं? कल आया था ना? हाँ बताओ।
तो बीत करके खत्म हो चुका है और लिखित रूप से हम लोग को प्रमाण प्रमाण देता है कि ऐसा हुआ था घटना उसको।
चलो गुड, सही जवाब है। देखिए इति मतलब होता है बीती हुई, क्या होता है? बीती हुई, बीती हुई घटना जो खत्म हो गया, क्या हो गया? हास मतलब क्या होता है? खत्म हो गया।
और इसकी जानकारी हमको यदि लिखित रूप से हमको प्राप्त होती है तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं? इतिहास, ठीक है। यानी बीती हुई घटना यदि हमको लिखित रूप से उसकी जानकारी मिलता है तो उसे हम लोग इतिहास कहेंगे। और जो लिखित रूप से जानकारी नहीं मिला, क्या उसको इतिहास कहेंगे या नहीं? उसको भी इतिहास कहेंगे। जैसे उसका कुछ अवशेष मिल गया है हम लोग को, कुछ ईंट मिल गया है, पत्थर मिल गया है, या कोई पुराने मूर्ति मिल गया है, ठीक है, तो इस तरह का बहुत सारे चीज हम लोग को प्राप्त हुआ है, तो इसको भी हम लोग इतिहास कहेंगे। लेकिन उसको कहा जाता है क्या? प्रागैतिहासिक काल। क्या कहते हैं उसको? प्रागैतिहासिक काल। उसका लिखित रूप से जानकारी तो नहीं मिला, लेकिन उसके कुछ अवशेष हम लोग को प्राप्त हो गए। जैसे हड़प्पा सभ्यता के कुछ अवशेष प्राप्त हो गए, या उससे भी पहले झारखंड में अगर हम आएंगे तो असुर सभ्यता जो थी, असुर असुर जो जनजाति लोग थी, बहुत पुरानी जनजाति है वे लोग भी, ठीक है। तो उस समय का क्या मिला हम लोग को? कुछ कुछ अवशेष सिर्फ मिला है उन लोगों का, ठीक है। तो इसको भी हम लोग इतिहास कहेंगे, लेकिन ये कौन सा इतिहास होगा? तो प्रागैतिहासिक काल कहेंगे उसको। लिखित रूप से हम लोग को जानकारी नहीं मिला, और लिखित रूप से जानकारी मिला भी तो वो था आपका चित्रलिपि, जो आज तक हम लोग पढ़ नहीं पाए। समझ में आ रहा है? तो उसको कौन सा इतिहास कहेंगे? प्राचीन प्राग ऐतिहासिक काल। अब देखिए, इतिहास तो बीती हुई घटना जो हम लोग को लिखित रूप से प्रमाण मिला उसे हम लोग इतिहास कहते हैं। तो हम लोग को लिखित रूप से प्रमाण मिलना कब से शुरू हुआ था? कब से? छठवीं शताब्दी। पिछला क्लास में बताए थे कि कब से शुरू हुआ था हम लोग को लिखित रूप से जानकारी, तो छठवीं शताब्दी से। <coughs> और छठवीं शताब्दी का जो समय आता है ये होता है आपका धार्मिक युग। कौन सा युग आता है? धार्मिक युग। छठवीं शताब्दी का जो समय देख रहे हो ना, ये धार्मिक युग। जैसे उससे पहले अगर हम बात करेंगे तो मानव जो है ना इधर उधर बिखरा हुआ था, इन लोगों का कोई भी रूल रेगुलेशन था नहीं, समझ में आ रहा है। तो कुछ कुछ लोग जो है कुछ उन लोगों को ज्ञान देना शुरू कर दिया ताकि ये आपका कुछ एक मार्ग में आ सके। तो इसलिए वहां पर शुरुआत हो गई थी क्या? धार्मिक युग। जैसे जितना भी आपका धर्म अगर देखेंगे ना तो यही समय से आपका शुरुआत हो गई थी। जैसे सनातन धर्म की बात करेंगे तो ये तो बहुत पुरानी धर्म है, ठीक है, सबसे पुरानी धर्म में से एक है। दूसरा जो छठवीं शताब्दी में जैसे हम लोग बात करेंगे, जैसे आपका हो गया आपका बुद्ध धर्म स्टार्ट होगा, जैन धर्म स्टार्ट हो जाएगा, फिर इसके बाद आपका ईसा मसीह का जन्म एक ईस्वी में होता है तो ईसाई धर्म भी आ गया। फिर आपका क्या, आपका मुस, मुस्लिम लोगों का इस्लाम धर्म, उसके अलावा आपका सिख, ठीक है। तो ये सब बहुत सारे जो धर्म का विकास आपका यही समय से आपका होना शुरू हो जाता है, जिसका हम लोगों को लिखित प्रमाण भी है, ठीक है। तो अभी हम लोग चलते हैं कहाँ पर? धार्मिक आंदोलन। किसमें जाएंगे? धार्मिक आंदोलन। चलिए, देखिए, धार्मिक आंदोलन यहाँ से शुरू होती है छठवीं शताब्दी से। कब से शुरू होती है बोलेगा तो? ठीक है, छठवीं शताब्दी से होता है क्या, धार्मिक आंदोलन की शुरुआत होती है। अब समझिए, धार्मिक आंदोलन की शुरुआत तो आप लोग समझ गए कि आदमी उस समय जो है ना बहुत सारे इधर उधर बिखरे हुए थे। जैसे आजकल अगर हम देखेंगे जानवर सब, जानवर सब भी उसी तरह से है क्या, उन लोगों का कोई रूल रेगुलेशन है? कुछ भी चल भाई यहाँ पर रहना है, कुछ पढ़ना लिखना है, उन लोग का नहीं है। तो मनुष्य भी एक समय इसी तरह से था, ठीक है। तो वही चीज आपका धीरे धीरे किसी किसी व्यक्ति का थोड़ा सा आपका ज्ञान आना शुरू हो गया कि चल भाई इस माहौल में आप भी ढलिए, ठीक है। और वो आपको बताने लग गया कि नहीं आप इस ऐसे करोगे तो आपको फल मिलेगा, बहुत सारे चीज उस समय बताने लग गए, कुछ कुछ गुरु बन गया, ठीक है। और उसके मार्ग पे बहुत लोग चलना भी शुरू कर दिया। अभी भी इस तरह का होता है, अभी भी एक आता है इधर आपका सतगुरु नाम सुने हैं? हाँ, उन लोग जो है मांस मीट खाने से ए, ए, ये करता है क्या, ए, रोक लगाता है ना, मांस मीट खाता है वो लोग? नहीं। तो बहुत ऐसा अभी भी कुछ कुछ ऐसे लोग हैं जो मांस मीट नहीं खाना है। कुछ लोग, कुछ ऐसे धर्म है जो कोई भी चीज मिल गया खाद्य पदार्थ तो आप लोग खाइए, जैसे चाइना सब में जितना भी चीज देखोगे ना सभी खाद्य पदार्थ है उसके हिसाब से, साइंस के हिसाब से वे लोग यूज करते हैं, समझ में आ रहा है। और मान लेते हैं आप कुछ कुछ इधर भारत में जो है मुख्य रूप से अगर हम देखेंगे तो राजस्थान वाला क्षेत्र में बहुत ही कम मात्रा में आपका मिंस मीट का यूज किया जाता है, मांस जो है ना। अगर आपको पूछेगा कि हमारे देश में कौन सा राज्य में सबसे कम मांस खाते हैं तो आपका राजस्थान। इधर तो बाकी सब राज्यों में तो बहुत जोर मांस खाता है। जैसे आपका अगर हम देखेंगे पश्चिम बंगाल सबसे ज्यादा मछली तो हर घर में बनते रहता है, समझ में आ रहा है? हाँ क्या बोल रहे हैं, सही बता रहे हैं। और उधर आप राजस्थान वाला जो क्षेत्र देख रहे हो ना, वहाँ मारवाड़ी लोग है। मारवाड़ी समझते हो? नहीं जानते हो? मारवाड़ी कॉलेज में पढ़ती है ना, जानते नहीं करती है? कौन पढ़ता है? अच्छा, तो मारवाड़ी लोग जो है ना, उन लोग मांस नहीं खाते हैं, उन लोग घी, मक्खन, दूध, ये सब, पनीर, ये सब खाएँगे। और उन लोग ये सब खा के भी बहुत आपका क्या रहता है, स्वस्थ रहता है। पूछ लो इन लोग से। जैसे होता है ना कि एक चीज आप लोग देखना, एक होता है बाघ, बाघ क्या खाता है? मांस। और हिरन सिर्फ़ घास खाता है। फुर्तीला कौन सबसे ज़्यादा है? भले वो शिकार कर लेता है बाघ, अलग बात है, लेकिन फुर्तीला देखना, सबसे ज़्यादा फुर्तीला जानवर जो देखा जाए ना तो वो हिरन है। बहुत उसका कान भी तेज रहता है। तुरंत थोड़ा सा भी आवाज़ आया कि नहीं, गायब। समझ आ रहा है? इतना तेज दौड़ती है। तो हिरन जैसा जो शाकाहारी होता है ना, उसका हिरन जैसा आपका तेज दिमाग होता है। और जो मांस खाता है उन लोग, नहीं समझा। शेर जैसा बनेगा आपका। तो इस तरह का कंडीशन देखने को मिलेगा। आइए, अब हम लोग चलते हैं छठवीं शताब्दी में धार्मिक युग शुरू हुआ था। कौन सा? धार्मिक युग। तो यहाँ एक धर्म के बारे हम लोग आज पढ़ाई करेंगे, बुद्ध धर्म। यहाँ सभी धर्म के बारे पढ़ाई होगा, याद रखिएगा। ठीक है? क्या है? है ना, पाकिस्तान नहीं बना, भारत ही बना है ना। चलिए, गुड। तो देखिए, अब यहाँ पर आइए, एक जगह आप लोग को ले चलते हैं भारत के इधर ऊपर में। आप लोग को पता होगा कि इधर बहुत बड़ा हिमालय पर्वत है, और हिमालय पर्वत के, हिमालय पर्वत जो देख रहे हो, ये आपका जो क्षेत्र है उसके तराई में ये क्षेत्र पड़ता है आपका नेपाल। कौन सा जगह? नेपाल। ठीक है, ये देश का नाम है नेपाल। कौन सा देश है? नेपाल। नेपाल में ही एक क्षेत्र पड़ता है हिमालय पर्वत की जो तराई है, वहाँ पर ये जो देख रहे हो, ठीक है, इस क्षेत्र का नाम है कपिल वस्तु। कपिल वस्तु जगह का नाम क्या है? कपिल वस्तु। यहाँ पर कपिल वस्तु जो क्षेत्र देख रहे हो ना, यहाँ पर एक राजा समझिए या वहाँ का एक छोटा सा क्षेत्र का एक शासक या मुखिया समझिए, इस तरह का था, ठीक है, जिसका नाम था शुद्धोधन। क्या नाम बता रहे हैं? ये कहाँ के रहने वाले? कपिल वस्तु। कपिल वस्तु जो क्षेत्र देख रहे हो ये कहाँ पर पड़ता है? नेपाल। और नेपाल में कपिल वस्तु जो हिमालय पर्वत की तराई में एक क्षेत्र पड़ता है, यहाँ का शासक का नाम क्या बता रहे हैं? शुद्धोधन। क्या नाम बता रहे हैं? शुद्धोधन। ठीक है, चलिए अब देखिए, ये जो शासक देख रहे हो ये कपिल वस्तु के रहने वाले हैं। अब इसकी जो वैवाहिक संबंध बना, ये आपका कौशल गणराज्य, यहाँ जो देख रहे हो ना, यूपी में पड़ता है कौशल गणराज्य। यहाँ के जो राजा थे उसकी राजकुमारी जिसका नाम था महामाया। क्या नाम बता रहे हैं? कौशल गणराज्य के राजा की राजकुमारी का नाम था महामाया।
ठीक है, समझिए अब ध्यान देते चलिएगा, ठीक है। देखिए कपिल वस्तु हिमालय पर्वत की जो तराई में एक क्षेत्र पड़ता है कपिल वस्तु, और यहाँ का शासक का नाम क्या है? शुद्धोधन। और आपको बता रहे महामाया ये कहाँ की रहने वाली है? कौशल गणराज्य। कौन सा क्षेत्र? कौशल गणराज्य। कौशल गणराज्य की ये राजकुमारी। इसके साथ इसका वैवाहिक संबंध बना। क्या बना? किसके साथ? कौशल गणराज्य की राजकुमारी जो थी वो आपका महामाया, इन दोनों के बीच इसका वैवाहिक संबंध बना, यानी शादी कर लिया, ठीक है। तो चलिए, शादी करने के बाद ये भी राजा घर, राजा घराने का आदमी है शुद्धोधन, ठीक है, राजा है अपने कपिल वस्तु का। और उधर कौशल गणराज की जो आपका राजकुमारी जो देख रहे हो ये महामाया, इसके साथ इसकी शादी हो गई। अब शादी होने के बाद बहुत लंबे समय तक इन लोगों का कोई भी संतान नहीं हुआ। दुख की बात है, बहुत लंबे मतलब पांच साल सात साल गुजर गया, लेकिन कोई संतान के जन्म इसका घर में नहीं हुआ। और राजा का घर में यदि मान लेते हैं संतान का जन्म नहीं होता है ना, तो सबसे बड़ी दुख की बात होती है। उन लोगों को संतान चाहिए। आगे देखिए, आगे उसका जो राजपाट है वो संभालेगा कौन, बहुत दिक्कत हो जाती है। अभी देखिए हम लोग का रातू का महाराजा, इसका संतान नहीं होने के कारण अभी इसका जो भी संपत्ति है इसका क्या हो रहा है, अभी सब इधर उधर लूट ले, ले रहा है। सरकार कोई अधिकार कर ले रहा है तो कोई दूसरा जगह से, ठीक है, या उसके जो कर्मचारी है उन लोग ले ले रहा है। तो इस तरह से बहुत सारी दिक्कतें होती है यदि राजा का यदि मान लेते हैं संतान ना रहा तो, ठीक है। तो देखिए इसका बहुत लंबे समय तक जो है शुद्धोधन और महामाया जो देख रहे हो ये दोनों पति पत्नी यानी दंपति है, इन लोगों का जो है संतान नहीं हुआ। चार साल, पांच साल, छह साल, सात साल तक गुजर गया। तो जब ऐसा कंडीशन कभी भी होता है तो क्या किया जाता है, बहुत जगह जो जैसा आदमी बोलता है वैसे जगह ये लोग पूजा पाठ करना शुरू कर दिए। यहाँ तक कि जितना भी भारत में मंदिर मस्जिद था ना, हर जगह चल गया था, ठीक है। चलो यहाँ मान लेते हैं कौन कौन सा मंदिर है रे आपका यहाँ झारखंड में नहीं, झारखंड के तो पहाड़ी मंदिर है आपका उधर वैष्णो देवी, ठीक है, कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर में। डिफरेंट टाइप का आपका मंदिर, जहां जो बोला सभी मंदिर मस्जिद में ये लोग घूमे, तब भी इन लोगों की संतान की कोई भी आपका पता ही नहीं चल रहा है कि ये होगा या नहीं होगा। इस तरह का बहुत किसी के गाँव में भी इस तरह का आपको देखने को मिलता है। तो ये लोग बड़ी दुख में रहते हैं कि भाई संतान किसी तरह से एगो होना चाहिए, ठीक है। ये लोग भी उसी तरह का इन लोगों के पास कंडीशन बन गया था कि बहुत लंबे समय तक इन लोगों का कोई संतान नहीं होने के कारण जो जैसा बोल रहा है मंदिर मस्जिद ये लोग सभी जगह ये लोग भ्रमण करते हैं और जो बोलते हैं जितना दक्षिणा बोलते हैं ये लोग देने के लिए तैयार रहते हैं, लेकिन फिर भी इन लोगों का संतान जो होने की उम्मीद जो है अभी तक नहीं बना। बहुत लंबे समय गुजर गया। गुजरने के बाद अचानक से जो है महामाया को लगा कि हाँ, मतलब वो ऐसा उसको एहसास हुआ कि गर्भवती अब ये बन गई है, ठीक है। वो तुरंत अपने पति को बताया। इसका पति कौन है? शुद्धोधन, ठीक है। ये भी खुश हो गया, अरे गर्भवती हो गई तो खुश है ना, ठीक है। तो जैसे ये न्यूज इसको मिला महामाया से, तो ये इसका पति भी ये खुश हो गया, ठीक है, कि चल भाई अब एक संतान का हम लोग का जो उम्मीद था ये कहीं ना कहीं किसी ना किसी भगवान का तो ये लगा हमको, ठीक है। बहुत जगह पूजा किया था, कहीं ना कहीं भगवान का लग गया होगा, तो इसको लग गया, समझ में आ रहा है। तो अब इसको संतान की उम्मीद इसका बन गई। तो देखिए आप लोग को एक चीज पता होना चाहिए कि जो पहला संतान किसी भी घर में होता है ना, तो वो मायके में उसका जन्म होता है, यानी उसका मामा घर में। क्या आप लोग का इधर ऐसा कंडीशन है? नहीं है। देखिए हम बता रहे हैं आप लोगों को, कोई कोई क्षेत्र में इस तरह का कंडीशन है, जो पहला बच्चा जो होता है ना, ये उसका मामा घर में ही उसका जन्म होता है, यानी उसकी मायके जो इसके जो मायके होता है ना, वहां पर इसका जन्म होता है। कारण समझिए क्या कंडीशन बनता है। अभी तो चलो सब हॉस्पिटल चला जाता है, लेकिन कंडीशन समझिए होता क्यों है ऐसा। पहले क्या होता था, अभी भी चलता है कोई कोई जगह में, जैसे मान लेते हैं ये गर्भवती है और आपका ये जैसे मतलब बच्चे का जन्म देने के समय आ जाता है, एक दो महीना मात्र बचा हुआ है, तो उस समय क्या होता है, अच्छा अच्छा इसको खाना चाहिए, खाना पीना। दूसरा ऐसे चीज इसको नहीं देखना चाहिए जिससे मतलब बच्चे को बुरा प्रभाव पड़े, कोई भी बलि चढ़ते हुए या कोई सांप भी नहीं देखा जाता है, या बहुत ऐसा चीज को नहीं देखा जाता है, तो ये सब चीजों से उसको दूर रखा जाता है। दूसरा आप लोग देखते होंगे कि आपका सूर्य ग्रहण ये सब भी नहीं देखा जाता है, समझ, उसमें भी बुरा प्रभाव पड़ जाता है। तो ये बहुत सारे कारण है जिस जिसके कारण से इसको सेफ जगह रखा जाता है। दूसरा मान लेते हैं इसका पति के घर में रहेगी तो यहाँ पर इसकी सास होगी, हो सके बहुत भारी काम करवाए, तो उस समय भारी भरकम काम भी नहीं किया जाता है, समझ, और दिक्कत पड़ जाता है ना। तो ये सब यहाँ पर देखभाल कौन रखेगा, और वहाँ मायके में तो उसकी मम्मी जो है वो देखभाल रखेगी। तो इसीलिए जो पहला जो संतान होता है ना, ये मायके भेज दिया जाता है इसको, ठीक है, यही कारण है। तो समझिए, तो इसने भी ये, इसको जो है महामाया को इधर लिखते हैं महामाया, ठीक है, शुद्धोधन ने भी इसकी वाइफ जो थी महामाया, इसको अपने मायके भेजने का जो है प्रोग्राम बना लिया। अब मायके भेजेगा तो क्या ये खुद पहुँचा देगा? आजकल का तो बाइक है, ये राजा है ना, तो इसका तो बहुत सारे सेनापति है, प्रजा है, वे लोग इसको पहुंचाएँगे। तो अब देखिए यहाँ पर इसकी व्यवस्था किया गया। इसका एक सारथी था, ठीक है, शुद्धोधन का एक सारथी था, उसको बोला कि चल रेत रथ जो है तैयार कर, इसको इसके मायके छोड़ के आना है। इसका सारथी रेडी कर दिया इसका रथ। अब रथ में बैठ के जाएगी, रानी है ना, ठीक है। अब देखिए ये कपिल वस्तु जो देख रहे हो ना, कपिल वस्तु से ये कौशल गणराज जो देख रहे हो, यहाँ से यहाँ इधर इस रास्ते में होकर इधर जाता है, और इसके रास्ते में बीच में एक जंगल पड़ता है, लुम्बिनी वन। क्या नाम बता रहे हैं? कपिल वस्तु के जैसे ही यहाँ से घर से निकलोगे, कुछ ही दूरी के, कुछ ही दूरी में एगो वन पड़ता है, और उस वन का नाम क्या है? लुम्बिनी वन। अब ये लोग जब भी रथ लेके जाएँगे तो उसी वन के, लुम्बिनी वन जो देख रहे हो उसके बीच से होकर रास्ता गुजरती है। कहाँ से? जैसे ये मान लेते हैं कपिल वस्तु गाँव है, अब यहाँ से आपका कौशल गणराज आपको जाना है तो इसके ये दोनों साइड में जंगल है और इसके बीच से आपका रास्ता है। समझ में आ रहा है? थोड़ा सीधा अभी लिखे हैं लेकिन थोड़ा बहुत टेढ़ा मेढ़ा होगा। इधर जहाँ जंगल होगा तो उधर नदी ये सब भी होगा, नदी झरना ये सब होना अनिवार्य है, ठीक है। अब देखिए ये रथ को निकाला, थोड़ा दूर ही था, रथ निकाला इसका साथी जो था, अब महामाया को बैठा लिया। किसको? महामाया। अब बैठने के बाद ये लोग गाँव से निकले, गाँव से निकलने के बाद जहाँ जंगल बीच में चले गए। अब जैसे जंगल, जंगल में जब आप घुसते हो ना तो देखना कभी कल कभी भी जंगल में जहाँ आप प्रवेश किए तो वहाँ पर बहुत ही ठंडी ठंडी हवाएँ बहना शुरू हो जाएगी। और तब जब ठंडी ठंडी हवा बहती है ना तब आपको नींद आता है। सही बात है कि नहीं? कभी भी आप लोग गाड़ी में ट्रेवल करते हो सब सो जाता है। कितनों रात में सोइए, गाड़ी में जहाँ बैठा सीट में खिड़की किनारे साइड में हवा चल रहा है तो नींद आएगा ही, ऐसे होता है। तो इस तरह का होती है, ठीक है। ये बाइक में जाओगे तो कोई दिक्कत है नहीं, बाइक में नींद नहीं आता है, लेकिन जहाँ बस में बैठा चाहे कारों में बैठा तो आपको पीछे आपको नींद आएगा ही। ऐसा होता है, होता है इस तरह का, ठीक है। तो इसीलिए बाइक में सफर कीजिए, लॉन्ग ड्राइव। हमको तो बहुत दूर तक हम बाइक में जा सकते हैं, लेकिन कार में बोलोगे ना दिक्कत हो जाता है। कैसे?
नींद लगता है, दूसरी बात किसी किसी का जानते हो उल्टी भी होता है, ऐसा होता है? हाँ सही बोला, आगे बैठने मिल गया या चलाने मिल गया ना, तब कहीं भी आपको नींद नहीं लगेगा और उल्टी भी नहीं आएगा। लेकिन पीछे बैठने बोलो तो बहुत दिक्कत होता है हमको भी। आगे साइड में बैठ सकते हैं, चला सकते हो गाड़ी, पीछे बैठना मतलब मुश्किल में, तो ये सब दिक्कत होती है। देखिए तो इसी तरह से महामाया जो देख रहे हो ना, ये आपका जहाँ जंगल आपका प्रवेश किया तो वहां पर क्या हुआ, ठंडी ठंडी हवा बहने शुरू हो गई। तब जानते हो इसको आंख झपकी आ गया, नींद लग गया, ठीक है। तो राजा महाराजा का रथ भी तो थोड़ा बना हुआ रहता ना बढ़िया, ठीक। तो देखिए इसको एक आंख झपकी आ गया, और झपकी आने से जानते हो कभी कभी इतना अच्छा नींद आता है ना कि सपना देखने लग जाते हैं। सही बात है कि नहीं? जानते हो इस सपना देखी, अचानक से झपकी आ गया ना तो बहुत अच्छा सपना देखी। सपना में क्या देखी? सपना में जानते हो भविष्यवाणी हुआ, तुम्हारा जो ये संतान का जन्म होने वाला है ना, ये कोई साधारण मानव नहीं है, ये भगवान का अवतार है और ये इस धरती को, ठीक है, उद्धार करने के लिए जन्म ले रहा है। आंख खुला अचानक, अरे वो सपना था, अच्छा <laughs> नहीं समझा। तो कोई कोई इस तरह का होता है तो नहीं लगेगा। इतना अच्छा सपना कोई भी देखेगा अपने संतान के बारे में तो जरूर है एक बार तो आंख जहां खुला तो उसको लगे कि यार सपना देख रहे थे, ऐसा बात है। तो अच्छा चलिए ठीक है, अच्छा चलो फिर से आगे रथ बढ़ा थोड़ा, फिर जानते हो फिर थोड़ा सा कुछ देर के बाद फिर उसका आंख लग गया, आंख मतलब झपकी आ गया, सो गई। अब फिर सपना देख रही है संतान का, जैसे वो भविष्यवाणी हुआ था ना कि ये तुम्हारा कोई साधारण मानव नहीं है, ये भगवान का अवतार है और ये इस धरती को जो है इस उद्धार करने के लिए जन्म ले रहा है। कुछ दूरी के बाद ये आंख खुला, फिर से इसको एक झपकी आ गई, तो फिर से सपना देखना शुरू। और फिर से जब सपना दूसरा बार जब ये देखा तब उसमें क्या हुआ जानते हो, बच्चे का जन्म हो गया है। और बच्चे का जन्म हो गया है और उसको हाथी जो है कमल का फूल में सुला के उसको झरना के सामने ले जाके उसको पानी से फुहारा दे के उसको नहला रही है, ठीक है। और उस एक सांड उसको एक फूल का माला भी चढ़ा रहा है। इस तरह का वो सपना देख रही है, हाँ इस तरह का, ठीक है। तब जाके फिर से जैसे ये सपना देख रही रही है और आगे रथ चला है और एक घोड़ा जो था ना वो ठोकर लग गया। ठोकर लगने के फलस्वरूप जो है उसका घोड़ा जो है बैठ गया, जिसके कारण से उसका रथ जो था ना वो पलट गया। वहीं पलटने के फलस्वरूप क्या हुआ, वो महामाया वहां पर गिर गई। गिरने के फलस्वरूप वहीं पर उसका प्रसव पीड़ा जो है ना हो गया। प्रसव पीड़ा होने के कारण अब एक चीज बताइए, सारथी अब उसका मायके ले जाएगा या रिटर्न लाएगा? हम्म
अकेले जाएगा।
जिधर नजदीक नजदीक रहेगा, यहाँ जाने में तो दूर है थोड़ा, ये तो जंगल इसके जस्ट नजदीक ही था, तो इसको इसका मायके नहीं पहुंचा के इसको वहीं से फिर से रिटर्न अपना घर लेके आ गया। अब महामाया जी अभी बेहोश है, जैसे वो बेहोश कैसे हो जानते हो, पहले तो गिरी, गिरने के फलस्वरूप उसका प्रसव पीड़ा हो गया, प्रसव पीड़ा के कारण भी बेहोश हो जाते हैं। दूसरा, वो जो बच्चा को देखी ना, वो जैसा देखी थी सेम उसी तरह का वो बच्चा निकला। सपना में जैसे वो देखी थी ना, आकाशवाणी जैसे हुआ था, तो वो बच्चा जो है देखने में बिल्कुल भी उसी तरह का था। तो ये सोच के वो बेहोश हो गई, और बेहोश होने के कारण उसको वहीं से उसका सारथी जो है उठा के फिर से इसको रिटर्न यहाँ पर राजा के पास लेके आ गए। अब एक संतान, संतान को देख के राजा जो है बहुत खुश हुआ, क्योंकि बहुत लंबे समय की आपका प्रतीक्षा के बाद, महामाया और शुद्धोधन की प्रतीक्षा के बाद संतान का जन्म हुआ, तो कोई भी आदमी खुश होगा। दूसरी चीज यहाँ पर क्या हुआ कि जब ये एक आपका महामाया जो देख रहे हो ये अभी बेहोश है, इसको ठीक करना अनिवार्य है। क्यों? क्योंकि इसका बच्चे का पालन पोषण कौन करेगी भाई? जानते हो महामाया लंबे ज्यादा दिन नहीं, वही आपका सात दिन तक आपका बेहोशी के हालत में ये आपका जीवित रही और उसके बाद उसका देहांत हो गया। यानी देखा जाए जो बच्चे का जन्म हुआ उसकी माँ सात दिन के बाद उसकी देहांत हो गई। अब तो बड़ा मुसीबत, एक तो बच्चे के लिए कितना दोनों पति पत्नी जो है हर मंदिर मस्जिद आपका घूम गया था, तब जाके एक संतान का जन्म हुआ और उसके बाद जन्म हुआ भी तो इसकी माँ चल बसी। बहुत दुख की बात है। अब इस बच्चे का पालन पोषण होगा कैसे भाई, बहुत दिक्कत वाली बात है। तो देखिए ये महामाया जो देख रहे हो ना, इसकी एक बहन थी, क्या नाम बता रहे हैं, बहन। और उस बहन बहन की नाम थी महाप्रजापति। इसकी एक बहन थी, ठीक है। अभी महाप्रजापति लिख रहे हैं, ठीक। तो समझिए महामाया की ये कौन थी, बहन। अब देखभाल करने में इसका मुसीबत आ गया कि अब इस बच्चे, उसकी मृत्यु हो गई तो अब तो वो तो रही नहीं ना, अब इसकी बच्चे का बच्चे का देखभाल क्या कैसे होगा। तो इसकी एक बहन थी जिसका नाम था महाप्रजापति, इसका गौतमी भी पड़ता है लास्ट में, महाप्रजापति गौतमी। तो यहाँ पर याद रखिए अभी महाप्रजापति किसकी बहन है, महामाया की।
तो शुद्धोधन सोच में पड़ गया, भाई इसकी देखभाल कौन करेगा? तो उसका, इसकी जो मायके वाला जो है, चल भाई आपकी इस जो है इसकी बहन जो है ये इसकी देखभाल अच्छा तरीके से कर सकती है, तो उसी को लेके आया जाए। अब ये जो है उसके बचपन में महाप्रजापति गौतमी जो देख रहे हो, ये शुद्ध इस बच्चे का देखभाल करना शुरू कर दिया। किसका? बच्चे का। अब देखिए बच्चे का आप देखभाल कौन कर रहा है? उसकी मौसी। अब देखिए, अब चलिए बच्चे का तो अब आपका देखभाल शुरू हो गया। दूसरा चीज, एक चीज बताइए, ये महामाया की ये बहन है, शुद्धोधन की ये कौन होगी? साली नहीं होता है। तो देखिए एक चीज बताइए, इसकी साली को इसका घर में लेके आके रख लिया है, गांव का आदमी क्या सोचेगा? <laughs> आधा घरवाली है। <laughs> नहीं होता है। आधा घरवाली नहीं है, हो जाएगी अभी, ठीक है। चलिए, बहुत कोई कहता है कि साली आधा घरवाली होता है, काम सब कोई सब काम कर देता है ना। तो चलिए कोई बात नहीं, देखिए समझिए बात क्या है। तो एक चीज बताइए, ये महाप्रजापति जो देख रहे हो, ये शुद्धोधन का घर में आके यहाँ पर रहेगी अभी, और इस बच्चे का पालन पोषण जो है ये करेगी। तो ये कितना दिन करेगी?
जब तक बच्चा बड़ा ना हो।
और उसका शादी नहीं होगा, उसका भी तो अपना लाइफ है, जीवन है। तो कितना दिन वो इसका पालन पोषण करेगी? तो समझिए बात यहाँ पर ऐसा हुआ, ये बच्चे का पालन पोषण जो है कुछ दिन के लिए उसको बुला के लाया गया, उसकी मौसी थी, तो ये इसका पालन पोषण कर रही थी, ठीक है। अब देखिए, ज्यादा मान लेते हैं बहुत ज्यादा लंबे समय तक अगर ये होगा इस तरह का कि उसकी साली को लेके रख लिया है घर में, तो आप, आपके जो घर में तो कोई दिक्कत है नहीं, ना शुद्धोधन को दिक्कत है, ना उसकी बच्चे की जो मौसी है उसको कोई दिक्कत है। घर में सब समझदार हैं तो कोई दिक्कत है नहीं, लेकिन पड़ोसी वाला जो है ना वो लोग दूसरा सोचने लग जाता है। पड़ोसी वाला को सोचने से कोई रोक नहीं सकता है, समझ में आ रहा है? वो लोग कुछ भी बोल सकता है क्योंकि उसको बोलने का अधिकार है, समझ में आ रहा है। तो इसीलिए उन लोग कुछ भी बोल सकता है। तो देखिए उससे भी आपको बचना है कि पड़ोसी भी कुछ ऐसा ना बोले। तो देखिए शुद्धोधन को इसके जितना भी आपका प्रजा थे या इसके जो भी आपका सारथी लोग थे, इसका प्रजा और उसका सेनापति लोग थे, सभी कोई डिफरेंट डिफरेंट इसको सलाह दिया जा रहा है कि इसकी मौसी को लेके रखे हैं, गांव वाला तो बहुत सारे बात बोलेंगे ही। तो महाराज शादी कर लिया जाए ताकि बच्चे का पालन पोषण हो सके कोई बढ़िया। महाराज भी सोचे पड़ गया, चल भाई हाँ सही बोल रहा है इन लोग भी कि शादी किया जाए। अब शादी करें तो किसको करें भाई? कोई तो दुल्हन खोजना पड़ेगा ना, कोई राजकुमारी होगी या कोई उसी तरह का। और शादी कर रहे हैं किसके लिए? इस बच्चे की देखभाल के लिए। यदि हम मान लेते हैं कहीं से भी दूसरी कोई दुल्हन को उठा के लेके आते हैं या कोई भी रानी को, तो क्या वो वो जो रानी होगी वो इस बच्चे को देखभाल अच्छा से कर पाएगी या नहीं कर पाएगी? सौतन तो सौतन ही होता है, ठीक है। इस तरह से आपका बहुत सारे दिक्कत, बहुत सोच विचार करने के बाद एक चीज ये भी देखा गया कि शुद्धोधन जो है इस इसके जो बच्चे हैं इसकी देखभाल कौन कर रही है? महाप्रजापति, ठीक है। तो जिसके कारण से मान लेते हैं कोई दूसरे को लेके आते हैं तो क्या पता वे उतना अच्छा से देखभाल करेगी या नहीं करेगी। और ये जो देख रहे हो ये इसकी दीदी की बेटी है, सॉरी दीदी का बेटा है, ठीक है। और ये इसकी मौसी भी है, बच्चे की मौसी है। तो मौसी जो है ना वो माँ की तरह आपको देखभाल करती है। कभी भी आप लोग एक चीज देखना, गाँव देहात में मौसी के साथ कभी लड़ाई नहीं होता है। क्या ऐसा देखने को मिला है किसी का मौसी के साथ लड़ाई होता है? चाची के साथ थोड़ा बहुत लड़ाई हो सकता है, होता है हाँ, चाचा चाची के साथ थोड़ा बहुत अनबन चलता है, लेकिन मौसी के साथ कभी नहीं चलता है, इतना देख लेना। गाँव में किसी का अभी है तो आप लोग बता सकते हो। हाँ नहीं समझा? तो मौसी के साथ जानते हो, मौसी जी जो होता है ना वो माँ के बराबर ही होती है समझो। तो जितना आपका चाचा चाची जो है ना मा, माता पिता के बराबर किसी किसी का हो जाता है, लेकिन मैक्सिमम में आपको देखने को नहीं मिलता है। लेकिन मौसी जरूर है आपका माँ के बराबर आपको देखभाल करती है, कभी भी लड़ाई नहीं होगा, ठीक है। इस तरह का कंडीशन है। तो देखिए, तो बाद में डिसाइड किया गया क्या कि महा शुद्धोधन की जो शादी है ये महाप्रजापति के साथ, क्योंकि ये बच्चे की मौसी भी है और ये देखभाल भी कर ले रही है अभी, तो इसी के साथ शादी यानी वैवाहिक संबंध रचा जाए।
तो वहाँ का अनुमति नहीं है।
किसका?
मतलब महाप्रजापति।
कौन अभी हो रहा है? किस अनुमति कौन लेगा? अरे इसकी इसकी माँ की ये ये जो महामाया की ये बहन है ना, तो ये इस बच्चे का देखभाल, और जब बच्चे की बात आती है तो बच्चे की देखभाल के लिए वो तो राजी होगी ही ना। ये बच्चे को देखभाल कौन करेगा? समझ में आ रहा है?
ठीक है, तो बहुत सारे चीज, सिचुएशन, कंडीशन इस तरह का पड़ता है जिसके कारण से यस बोलना पड़ता है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, तो इसकी शादी हो गई किसके साथ? दूसरी शादी महाप्रजापति शुद्धोधन की शादी महाप्रजापति गौतमी के साथ हो गई। अब तो देखिए एक चिंता की बात जो थी कि शुद्धोधन का जो बच्चा जिसके लिए बहुत ज्यादा आपका ये लोग क्या किया था, पूजा पाठ या डिफरेंट डिफरेंट मंदिर मस्जिद ये लोग घुमा था, बच्चे इन लोगों को मिल गया। बच्चे मिलने के फलस्वरूप इसको उसका पालन पोषण का बहुत दिक्कत हो गई थी, जिसका वो भी आपका मिल गया। बातचीत नहीं, शांत रहिए। अब देखिए शुद्धोधन का वैवाहिक संबंध बना फिर से किसके साथ? महाप्रजापति। अब तो खुशी की बात है, पहला संतान चाहिए था इन लोगों को, संतान मिल गया। दूसरा चीज क्या हुआ कि यहाँ पर दूसरी शादी भी हो गया, उसकी साली को भी लेके आ गया। कौन? शुद्धोधन जी। अब तो बहुत अच्छी बात है ना, अब तो खुशी का माहौल बनेगा। उसकी माँ चल बसी तो थोड़ा सा दुख था यहाँ पर, बीच में गम था, लेकिन अब तो थोड़ा सा माहौल बन जाएगा खुशी का। तो शादी भी है, दूसरा बच्चे का भी जन्म हुआ है, और इसके देखभाल करने के लिए भी आपका उसकी मौसी जिसे शुद्धोधन की शादी हो गई है। तो एक बहुत बड़ा प्रोग्राम किया जाए, नहीं समझा, बहुत बड़ा पार्टी। तो इतनी खुशी अभी हो गई कि एक बहुत बड़ा पार्टी यानी समारोह किया गया। क्या किया गया? समारोह। एक तो आपका बच्चे का भी जन्म हो गया, दूसरा शादी हो गया, अब बच्चे का भी नामकरण भी तो करना है। चलिए बातचीत नहीं, तो देखिए अब तो बच्चे का नामकरण भी अब करना है, दूसरा शादी भी हो गया है। तो अब यहाँ पर एक बहुत बड़ा यहाँ पर प्रोग्राम बनाया गया, और इस प्रोग्राम में जितने भी ये लोग कपिल वस्तु में रहते थे, इसके अलावा इसके आसपास का जो क्षेत्र था वहाँ के बहुत सारे आपका गुरुजी उस समय का थे, जो पंडित लोग थे, उन लोगों को भी बुलाया गया। क्योंकि राजा का घर में जब कोई भी चीज होता है ना, तो आसपास का सभी पंडित को बुलाया जाता है। जैसे अभी देखिए हम लोग के यहाँ अयोध्या में राम मंदिर का अभी क्या हुआ था, प्राण प्रतिष्ठा कराया गया। तो इसमें हमारे देश के तो विभिन्न आपका बड़े-बड़े लोग गए ही, इसके अलावा विदेशों से भी आए, बहुत सारे देश से भी आए वहाँ के लोग, ठीक है, बुलाया भी गया निमंत्रण देके। तो उसी तरह से यहाँ भी आपका बहुत सारे लोगों को निमंत्रण दिया गया, क्योंकि राजा के घर में पुत्र का जन्म हुआ है, दूसरा इसकी शादी भी हो गई है। तो अब देखिए तो सभी जगह से आपका बहुत सारे गुरु लोगों को बुलाया गया। अब जैसे ही सभी लोग आ गए तो सबसे पहले बच्चे का नामकरण होगा। अपना जो बच्चा जो था वो एगो गुरु था उस समय। उस समय तीन गो मुख्य रूप से आपको गुरु आपको बता रहे हैं। एक का नाम था कंठदेव, दूसरा अलार कलाम और एक रुद्रक रामपुत। ये सब इसका गुरु होंगे, ठीक है। तो इन लोगों जो था ना उस समय के बहुत ज्ञानी लोगों में से एक था। तो अपने पुत्र को दे दिया, ठीक है, गुरुदेव जो भी उसका पंडित जी जो भी था, ठीक है, तो पंडित जी को दे दिया और बताया, पूछा कि पंडित जी इसका भविष्य के बारे बताइए कि ये भविष्य में क्या करेगा, ये जो बच्चा जो है, और इसका नामकरण भी कर दीजिए, ठीक है, और ये भविष्य का इसका देखिए कि ये भविष्य में किस तरह का इसका जीवन यापन चलेगा, ये भविष्य में आगे चल के ये क्या करेगा ये मनुष्य, ये बच्चा। तो अब जिस भी उस गुरु को दिया था उसने, ठीक है, उसने उसके भविष्य के बारे में उसने बताना शुरू कर दिया। तो समझिए वो जो बच्चा जो था उसकी माँ ने जैसा जैसा सपना में वो देखा था वो सारा चीज उस गुरुजी ने बता दिया, क्योंकि वो लोग भविष्यवाणी करते हैं कि ये बच्चा क्या आगे चलकर करेगा। तब उसने देखिए क्या क्या बताया। सबसे पहला, बातचीत नहीं, फिर आप लोग को भेज देंगे दूसरे क्लास में, हमको पिन ड्रॉप साइलेंस सुनाई देता है, समझ में आ रहा है, ये कोई सो भी रहा ना पता चल जाता है। कल क्लास में ले रहे थे, वहां आया था ना बच्चा लोग, एगो सो रहा था, सब हमको दिखता है, समझ आ रहा, थोड़ा सा भी साउंड हमको पता चल जाता है, कान अच्छा है बहुत, समझ आ रहा है, इसीलिए बता दे रहे हैं। लेकिन थोड़ा बहुत यदि नहीं सुनाई देता तो हम निगलेक्ट कर देते हैं, लेकिन ज्यादा डिस्टर्ब होने लगता है तो बोल देते हैं, तो ऐसा नहीं करो, समझिए। तो होता क्या देखिए, तो यहाँ पर उस बच्चे की भविष्यवाणी देखा जा रहा है। अब बच्चे की जब भविष्यवाणी की वहां पर बात हो रही है तो उसने जो भी सपना में देखा था वो सारा चीज, वो जो पंडित जी जो था उसने सब चीज वो बता रहा है। तो उसने जैसे बच्चे के बारे, ये जो बच्चा है ना, ये भविष्य में बहुत ही, ये भगवान का अवतार है। दूसरा, ये इस धरती का उद्धार करने के लिए सारा चीज उसने बता दिया। कोई भी बाप यदि अपने बेटा के बारे में इस तरह की बात सुनेगा तो उसका खुशी से जो सीना जो है ना वो चौड़ा हो जाता है। सही बात है कि नहीं? अपने बेटा के बारे में समझ में आ रहा है? तो इस तरह का होता है। किसी के बाप के सामने उसके बेटा का बुराई करोगे ना तो आपको खुद बोल देगा दूसरा, समझ में आ रहा है? तो इसीलिए बे-, उसके बेटा की कभी बुराई मत करना। और इस तरह का उसके बेटा के बारे में जब उसका पिताजी को इस तरह से बोला गया कि भगवान का अवतार है, इस धरती को उद्धार करने के लिए आया है, तो ये बहुत खुशी की बात है। किसी का दुख को अपने दुख समझ लेगा और उसका दुख अपने में ले लेगा, बहुत अच्छी बात है। मेरा बेटा तो बहुत अच्छा काम करेगा भाई।
एक चीज बताइए, सभी अच्छाई के पीछे कुछ बुराइयाँ भी होती है, कोई पूर्ण रूप से अच्छा नहीं होता है। यहाँ भगवान राम का भी आपका निकाल देता है बुराई, महात्मा गांधी जी का भी बुराई निकाल देता है। तो ये तो एक अभी आम मनुष्य है, अभी बच्चे ही है, ठीक है। तो यहाँ हर आदमी हर अच्छाई के पीछे कुछ ना कुछ बुराई होती है। चलिए बात तो सही है, इसके अच्छाई तो बता दिए, यानी ये भगवान का अवतार है, चलिए हम मान लिए, ये इस दुनिया को उद्धार भी करेगा ये भी मान लिए, और ये बच्चे किसी किसी दूसरे व्यक्ति का दुख को अपना दुख समझ लेगा, ये तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन अच्छाई के पीछे कुछ बुराई भी तो होती है, तो इसका बुराई क्या है? अब आदमी जो है ना दूसरा का बुराई करने में डर जाता है, क्योंकि राजा है और इसकी यदि हम बुराई कर दें तो पता नहीं क्या नहीं क्या हमको सजा देगा, डर भी है। लेकिन फिर भी बहुत ज्यादा जब रिक्वेस्ट करने लग गया, तब उसने उसकी बुराई यानी उसका जो नेगेटिविटी है उसको भी वो बताना शुरू कर दिया, ठीक है। तो अब देखिए उसका नेगेटिव क्या है, उसका उस बच्चे में क्या उसकी आपका नकारात्मक दोष थी, तो समझिए वह नेगेटिव एक्चुअल में था नहीं। समझिए बात क्या है, किसी का दुख का अपना दुख समझ लेगा, तो समझिए मान लेते हैं ये तुम लोग कोई दुखी हो तो उस दुख को हम अपना समझ लेंगे और जो भी दुख है तुम्हारा दुख हम अपने में ले लेंगे। यदि मान लेते हैं तुम भूखे हो तो हम देख लिए अरे भूखे हैं, खाना उना नहीं खा रहा है, तो हम अपना खाना छोड़ के तुमको दे देंगे। तुम मान लेते हैं फिर एक कपड़ा नहीं है तो अपना कपड़ा लेके तुमको दे देंगे, तो आखिर हमको कैसा मेरा कंडीशन होगा? तो कभी ये क्या बोल रहा है जानते हो, ये आपका जो ये बच्चा है ना, ये भूखे रहेगा, इसका खाना नसीब नहीं होगा, इसका शर्ट पैंट नसीब नहीं होगा, कपड़ा नसीब नहीं होगा। अब बताइए हम राजा हैं, मेरे पास आसपास के सभी लोग आके मेरे पास दक्षिणा लेके जाते हैं और वे लोग का खाना भोजन सभी का चलता है, मेरे ही बेटे के पास इस तरह से नसीब नहीं होगा, ये कैसे पॉसिबल है भाई? ये तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता है। समझ में आ रहा है? तो इस तरह का उसने बात बोला। अच्छा चलिए, यदि हम मान भी लिए कि मेरा बेटा का इस तरह का नसीब नहीं होगा खाना, ठीक है, इसको कपड़ा नसीब नहीं होगा, लेकिन इसका कोई तो सलूशन भी तो होता है, कोई तो उपाय होगा कि इससे मतलब दूर चला जाए। तो देखिए यहाँ से उपचार भी तो होना चाहिए ना, तो यहाँ से इसके बारे में उपचार बताया। तो इसका उपचार क्या होगा भाई, यदि इस तरह का बच्चे में आएगी तो दिक्कत वाली बात है, तो इसका उपचार किया जाए। तो यहाँ पर उपचार के लिए एक बात बोला, आप लोग एगो मूवी देखे हो अनाड़ी? हाँ, अनाड़ी मूवी कौन कौन देखा है? देखिए कौन हीरोइन है बता दो।
और हीरो? नहीं पता। अच्छा कोई बात नहीं, यानी मूवी देखी है। आपको एक चीज हम उसका उसी का यहाँ पर वही फ़िल्म का यहाँ पर उपयोग होगा, समझिए होता क्या है। उसमें क्या दिखाया गया है, करिश्मा कपूर जी जो थी ना, उसका तीन गो भाई था, ठीक है। और तीनों भाई उसको इतना अच्छा से उस फ़िल्म में रखता था कि उसको घर से बाहर जाने नहीं देता था। मान लेते हैं उसको यदि पढ़ना रहेगा तो स्कूल उसका घर पहले आएगा टीचर पढ़ाने, उसके बाद स्कूल में जाएगा पढ़ने के लिए। और खेलना रहता था सभी बच्चे घर में उसके खेलने आएगा, घर से बाहर इतना अच्छा से उसको रखा जाता था। यानी बाउंड्री के अंदर है, जो चीज करना है आपको बाउंड्री के अंदर। तो इसके साथ भी ऐसा ही उपाय किया गया, यानी ये जो बच्चा है इसको घर से बाहर नहीं जाने देना है, जो बाउंड्री है ना तो इसको और ऊँचा कीजिए। और कोई भी अगर मान लेते हैं दुखी व्यक्ति या भिखारी व्यक्ति अगर आपके घर में आते हैं तो उसको बाहर से बाहर है उसको दक्षिणा देके उसको आपस रिटर्न, इसके सामने कोई भी दुखी व्यक्ति को आने नहीं देना है। समझ में आ रहा है? यानी इसको बाउंड्री के बाहर नहीं जाने देना है। कोई दुखी व्यक्ति हो या कोई भी मान लेते हैं जिसका भूखा व्यक्ति हो या कोई पेड़ ये, जैसे मान लेते हैं जिसका कपड़ा नसीब नहीं, ऐसे लोगों के पास इसको जाने नहीं देना है। इस तरह का उपाय कीजिए। तो राजा ऑर्डर दे दिया सभी प्रजा को कि बाउंड्री को ऊँचा किया जाए, बाउंड्री ऊँचा हो गया। अब ये बच्चा बाहर नहीं जाना चाहिए, इसकी देख रेख के लिए एगो रहेगा स्पेशल, बच्चा कभी भी आपका बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। बाउंड्री को ऊँचा कर दिया, कोई भी भिखारी आता है बाहर से बाहर, इधर अंदर नहीं जाना, अंदर कुछ नहीं है, यहीं से दक्षिणा कम दिया तो और ले ले भाई, वहीं से निकल जा, समझ आ रहा। इस तरह की व्यवस्था किया गया, समझ आ रहा। तो इतना इसके लिए उपाय किया गया। इस बच्चा का नाम क्या रखा गया था? तो सिद्धार्थ, याद रखिए क्या नाम रखा गया था बच्चे का नामकरण क्या हुआ था? सिद्धार्थ। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। देखिए यहाँ पर कुछ थोड़ा सा रिपीट करते हैं। देखिए ये जो बच्चे जो देख रहे हो, इसका पिताजी का क्या नाम था? इसकी माता का क्या नाम था? महामाया। इसका पालन पोषण जो की इसकी मौसी, उसका क्या नाम था? महाप्रजापति गौतमी। और इसका, इस बच्चे का नाम क्या है? सिद्धार्थ। कोई दिक्कत नहीं है। चलिए इसका ये, इसका जन्म कहाँ हुआ था? अरे वन में हुआ था।
नहीं समझा, बीच में वन पड़ता है तो वहीं इसका जन्म हुआ है ना, ठीक है। तो जन्म कहाँ हुआ था और इसके जन्म के समय क्या-क्या घटना हुआ था? तो इसको एक हाथी सूंड से अपना फुहारा मार के इसको नहला रहा था, एगो सांड उसको माला चढ़ा रहा था और झरना में उसको नहला रहा था, झरना में ले जाके, ठीक है। तो इस तरह से घटना कहाँ हुई थी? जहाँ जन्म इसका हुआ था। चलिए, तो ये सब क्या है जानते हो? इसका जन्म का प्रतीक होगा अभी आगे चल के, समझ आ रहा? तो बच्चे का नामकरण से आगे कल बढ़ेंगे कि हाँ आज नहीं। हाँ <coughs> क्या बता रहे थे? वो कल आएगा, वो सब आएगा कल।